दोस्तों एक बार फिर आपका स्वागत है आपके अपने channel power of my intraday में। दोस्तों देखते हैं कि मार्केट कल कहाँ मूवमेंट कर सकता है, उसके पीछे लॉजिक क्या है। तो चार्ट पर चलते हैं। दोस्तों ये निफ्टी का चार्ट है और आपको ये सपोर्ट और रेजिस्टेंस मैंने पहले से ही ड्रॉ करके दिए थे। यहाँ एक चीज़ गौर करने वाली है, वो ये कि पहले कभी ऐसा नहीं होता था जैसा मार्केट आजकल मूव कर रहा है, है ना। तो मार्केट के मूवमेंट के अकॉर्डिंग आपको भी चेंज होना पड़ेगा। पहले अगर आप देखें तो मार्केट एक हफ्ते में बैंक निफ्टी 500 पॉइंट ऊपर या 500 पॉइंट नीचे वन वीक में जाता था। 500 पॉइंट का मूवमेंट बैंक निफ्टी में वन वीक में होता था, लेकिन आजकल एक कैंडल में हो जाता है। 15 मिनट की एक कैंडल 500 पॉइंट का मूव दिखा देती है। पहले चार्ट आप देखेंगे तो आपको इस तरह के चार्ट नहीं दिखाई देंगे जैसा कि चार्ट आपको आजकल दिख रहा है। कैसा? मार्केट गैप में खुल रहा है, ये देखिए, यहां से फिर गैप में, फिर गैप अप, फिर गैप डाउन, फिर गैप डाउन, फिर gap up. Market gap up, gap down, और गैप अप गैप डाउन छोटा नहीं होता है। बैंक निफ्टी में 300 से 500 पॉइंट का, निफ्टी में 100 से लेके 200 पॉइंट का ऐसे गैप डाउन और गैप अप ओपन हो रहा है मार्केट। मतलब आप अभी तक जो स्ट्रेटजी से ट्रेड करते रहे हो, आपको स्ट्रेटजी चेंज करने की ज़रूरत है। हमेशा अगर आप इंट्राडे कर रहे हैं तो आपको हर हाल में <laughs> शाम के 3:15 तक अपनी ट्रेड से एग्जिट हो जाना है और एग्जिट होने के बाद नेक्स्ट डे आपको फिर ट्रेड ओपन करना है। क्यों? क्योंकि आपको 300-400 पॉइंट गैप अप या गैप डाउन मिलेगा तो आपकी सारी स्ट्रेटजीज चेंज हो जाएंगी। तो इस चीज़ को ध्यान रखिए। अच्छा, मैंने ये आपको आ, कल मैंने वीडियो नहीं बनाया था, परसों वीडियो बनाया था, तो मैंने आपको ये ट्रेंड लाइन और सपोर्ट रेजिस्टेंस बनाकर दिए थे। इस ट्रेंड लाइन को थोड़ा सा आगे बढ़ाना पड़ेगा। अगर इसको हम आगे बढ़ाएं तो आप देखेंगे आज भी मार्केट ने इस ट्रेंड लाइन को रिस्पेक्ट दिया है। तो आप क्या कर सकते हो, अब जैसा कि आप देख रहे हो कि मार्केट लगातार इस ट्रेंड लाइन को रिस्पेक्ट कर रहा है, तो जब तक मार्केट इस ट्रेंड लाइन के ऊपर ना आए तब तक आप कम से कम पोजिशनली बाई तो बिल्कुल मत करिए। अगर कल मार्केट इसके ऊपर ओपन होता है तो ही आप बाई साइड में ओपन होने के बाद बाई साइड में कोई ट्रेड लीजिएगा। टारगेट हमारा वही रहेगा 17,166 और 17,328। लेकिन अगर मार्केट, अगर मार्केट इस ट्रेंड लाइन को रिस्पेक्ट करके फिर नीचे जा रहा है तो आप यहाँ पर सेल की पोजीशन बना सकते हो और टारगेट आपका जो रहेगा, पहला छोटा टारगेट 17,002 का रहेगा और दूसरा टारगेट 16,801 का रहेगा। अब देखिए हो क्या रहा है, मार्केट गैप डाउन खुल रहा है, गैप अप खुल रहा है, थोड़ा सा ऊपर जाके लगभग उसी रेंज में बंद हो जा रहा है। तो इस समय अगर आप स्ट्रेडल बनाओगे तो आपको ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। क्यों? क्योंकि मार्केट ऑलरेडी एक परसेंट, आधा परसेंट, डेढ़ परसेंट गिर के खुलता है और मार्केट वहीं क्लोज हो जाता है। अब देखिए यहाँ पर मार्केट खुला और यहाँ पे इसने क्लोजिंग दे दी। तो आप देखिए पूरे दिन में जिसने भी स्ट्रेडल बनाया होगा वो प्रॉफिट में रहा होगा। मार्केट गैप अप खुला, पूरे दिन भर उसने वहीं रह के और वहीं पे क्लोजिंग दे दी। मार्केट गैप डाउन खुला, पूरे दिन भर घूमने के बाद मार्केट ने वहीं पर क्लोजिंग दे दी। तो जो लोग ऑप्शन में ट्रेड करते हैं वो इस चीज को समझें कि मार्केट में आपको अपनी स्ट्रेटजी चेंज करने की जरूरत है। तो अगर निफ्टी में आपको कल के दिन ट्रेड करना है और बाई ट्रेड बनाना है तो इस लाइन के ऊपर निकलने का मार्केट का वेट करें। जब इस लाइन के ऊपर जाए तब आप एक बाई पोजीशन बना सकते हो इस टारगेट के लिए और इस टारगेट के लिए। लेकिन जब तक मार्केट इस ट्रेंड लाइन के नीचे है आप सेल साइड में बने रहिए, आपको 16,800 का लेवल मिलेगा। ठीक है, तो मार्केट में मूवमेंट गैप अप और गैप डाउन के बाद बिल्कुल भी नहीं हो रहा है। मार्केट जहां खुल रहा है वहीं बंद हो रहा है। सारे ट्रेडर पूरे दिन भर बैठे रहते हैं, मार्केट में उनको कुछ मिलता नहीं है। केवल वही लोग इस समय पैसा बना रहे हैं जो स्ट्रेडल सेल कर रहे हैं, स्ट्रेडल सेल कर रहे हैं, बाय भी नहीं। तो इस चीज़ का आप लोग ध्यान रखिए। बात करते हैं बैंक निफ्टी की। तो बैंक निफ्टी में आप ट्रेड कहाँ पर कर सकते हो वो मैं बता देता हूँ। अब आप देखिए बैंक निफ्टी में जो ट्रेंड लाइन मैंने आपको बना के दी थी वो ट्रेंड लाइन अभी भी फॉलो हो रही है। केवल कल के दिन मार्केट इस ट्रेंड लाइन के ऊपर खुला और पूरे समय तक इस ट्रेंड लाइन के ऊपर ही रहा, लेकिन आज गैप डाउन खुला और फिर पूरे समय तक मार्केट इस ट्रेंड लाइन के नीचे रहा।
तो हमने आपको ये एक्स्ट्रा लाइन बनाई थी उस दिन, जिस दिन हमने आपको सपोर्ट रेजिस्टेंस बनाया था, हमने कहा था कि अब इस एक्स्ट्रा लाइन का आपको ध्यान रखना। और आप देखिए एक्स्ट्रा लाइन और ट्रेंड लाइन को मार्केट ने कितना अच्छी तरह रिस्पेक्ट किया है। तो अब आप क्या कर सकते हो, बैंक निफ्टी में, बैंक निफ्टी में आप नेक्स्ट डे यानी कल, कल जब भी आप ट्रेड करें तो इस चीज का ध्यान रखें कि इस ट्रेंड लाइन के अगर ऊपर मार्केट निकलता है, इसी ट्रेंड लाइन का स्टॉप लॉस लेकर आप बाई पोजीशन बना सकते हो। पहला टारगेट 36208, दूसरा टारगेट 36417 और तीसरा टारगेट 36638। लेकिन अगर मार्केट गैप डाउन खुलता है, गैप डाउन खुलने के बाद इस लाइन तक आता है और इस लाइन के बाद फिर रिजेक्शन मिलता है, तो आप यहाँ पर सेल कर सकते हो। 35,934 के नीचे आप सेल करिए, आपका टारगेट क्या रहेगा, 35,406, यानी लगभग लगभग 500 पॉइंट का टारगेट है। तो आप अपने स्टॉप लॉस को ट्रेल करते रहिएगा। हो सकता है मार्केट इसके बीच से घूम जाए, तो अगर बीच से घूमेगा आप अपना स्टॉप लॉस ट्रेल करोगे तो आप डेफिनेटली प्रॉफिट में निकलोगे। तो यहाँ पर भी अगर आप देखें तो इस चीज़ आपको देखने को मिल रही है कि मार्केट लगातार गैप अप खुल रहा है, गैप डाउन खुल रहा है, फिर गैप डाउन खुल रहा है, फिर खुलने के बाद एक रेंज में चला जा रहा है, फिर एक रेंज में चला जा रहा है। तो मार्केट में एक डायरेक्शन में मूवमेंट नहीं आ पा रही है। मार्केट गैप अप्स और गैप डाउन से खुल रहा है। उसके बाद आप डिसीजन लीजिए कि आपको क्या करना है। अभी आप कोई पोजिशनल व्यू बनाकर मत चलिए। अगर आपको पोजिशनली बाई करना ही है तो इस ट्रेंड लाइन के ऊपर मार्केट सस्टेन कर जाए। उसके बाद जैसे अगर हम कल की बात करें तो कल के लिए मार्केट ने जो आज का हाई बनाया, या ये हाई बिल्कुल टू से थ्री सिक्स टू जीरो एट के ऊपर है, तो 208 के ऊपर मार्केट निकले तो आप बाई पोजीशन बनाइए। स्टॉप लॉस वही 15 मिनट की कैंडल का लो रहेगा, टारगेट 36417 और 36630। जब तक मार्केट इस ट्रेंड लाइन के नीचे है या फिर यहाँ ऊपर गैप अप खुलने के बाद और रिजेक्शन दे रहा है तो आप यहाँ पर सेल की पोजीशन बना सकते हो। कैसे बना सकते हो वो भी मैं आपको दिखा दूं। बड़ा आसान है मार्केट में, बस केवल आप लोगों को समझने की जरूरत है। देखिए मार्केट क्या हुआ, यहाँ पर क्लोज हुआ था, ये गैप अप ओपन हुआ। गैप अप होने के बाद पहले 15 मिनट की कैंडल का लो इस कैंडल ने ब्रेक किया। आप यहाँ पर एक सेल की पोजीशन बना सकते थे। स्टॉप लॉस इसके पहले का स्विंग हाई, ये आप स्टॉप लॉस डाल सकते हैं। मार्केट ये ओपन हुआ, आप बताइए क्या पहले 15 मिनट की कैंडल का हाई ब्रेक हुआ? नहीं। तो आज बाई की क्या पोजीशन बन रही थी? नहीं बन रही थी। सेल की पोजीशन कब बनी? इस कैंडल पर सेल की पोजीशन। यहाँ पर आप सेल साइड में एंट्री ले सकते थे, स्टॉप लॉस इस कैंडल का हाई ले सकते थे, आपको एक अच्छा मूवमेंट यहाँ पर कैप्चर करने को मिलता।
और जब भी मार्केट इस लाइन को क्रॉस किया, इसके ऊपर आप यहाँ पर बाई कर सकते थे और स्टैंड लाइन तक आप अपना टारगेट बुक कर सकते थे। ये देखने में आपको छोटा लग रहा है, लेकिन ये सारे के सारे कम से कम हंड्रेड पॉइंट का टारगेट है। तो इस चीज़ का आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। और दूसरी चीज़, मेरे पास बहुत से लोगों के कॉल आए हैं कि सर मैं आपसे मिलना चाहता हूँ, मैं कोलकाता आ रहा हूँ। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ कोई भी किसी भी प्रकार का गिफ्ट या मिठाई वगैरह लेकर ना आए, ठीक है। धन्यवाद।